हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम कर रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा है रेजोल्यूशन। एक वेक्टर का रेजोल्यूशन। एक्चुअली रेजोल्यूशन वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए आपको, तभी समझ पाओगे कि ये vectors का रेजोल्यूशन क्या है। रेजोल्यूशन का मतलब होता है स्प्लिट करना, तोड़ देना किसी चीज़ को। अभी तक हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि तीन या चार vectors एक जगह लग रहे हैं, उसकी वजह से नए नए रिजल्ट्स निकल रहे हैं। एक सिंगल वेक्टर के फॉर्म में हम रिजल्ट को रिप्रेजेंट कर देते थे। बट अब क्या करेंगे, हमें एक सिंगल वेक्टर दिया होगा और अग हम उस सिंगल वेक्टर को दो vectors में स्प्लिट करेंगे या ज़्यादा vectors में भी, ताकि हमें उसका रिजल्ट और वो सपोज हमारे पास एक वेक्टर है आर, उसको मैंने दो vectors में स्प्लिट किया ए एंड बी, तो ए और बी अलग अलग भी उतना ही हमें रिजल्ट दे रहे हैं जितना आर दे रहा है खुद से। तो रेजोल्यूशन क्या होता है, एक ही वेक्टर को दो या दो से ज़्यादा vectors में स्प्लिट करना, so that it gives the या it produces the same effect as produced by the single given vector. और जो vectors में हम स्प्लिट करते हैं, जैसे हम आर को मैंने बोला ए या बी में स्प्लिट करेंगे, तो ए और बी क्या होंगे, कंपोनेंट्स ऑफ आर. चलो अब रिजॉल्व करना सीखते हैं थोड़ा सा। सपोज हमारे पास एक वेक्टर है आर, उस वेक्टर आर का इस तरफ डायरेक्शन है, ठीक है, तो उसको हमने ए और बी में इस तरह स्प्लिट किया कि that produce a triangular form. Triangular, triangle log से हम अगर निकालें तो ए और बी का वही इफेक्ट होगा that is produced by R. Then A and B are called the, then A and B are called the what, components of R. R के ही टुकड़े हैं ये, जिसकी वजह से ये वही चीज़ दिखा रहे हैं जो आर दिखा रहा था हमें। या फिर हम इन्हें इस तरह भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, like that in parallelogram form, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, एम ऑफ ए और ये एन ऑफ बी। जो एन और एम है वो हमें क्या दिखाते हैं, रेशियोज दिखाते हैं कि किस रेशियो में इसे ब्रेक किया गया। थोड़ा समझ में आएगा जब आप इसे डेराइव करोगे। तो इसे इस फॉर्म में भी तोड़ा जा सकता है। देखो यहाँ पर हम जो भी वेक्टर ले रहे हैं वो किसी ना किसी रेशियो में टूट रहा है। One by two of this vector, one by three of this vector. जो ये वन बाई टू या वन बाई थ्री है, इसी को हम एम या एन बोल रहे हैं।
चलो हम करेंगे इसको, इसी का नेक्स्ट टॉपिक है, उसमें आपको समझ में आएगा ये एन और एम क्या वैल्यूज गिवन है। तो अगर हम यहाँ पर ट्रायंगुलर लॉ लगाएँ तो ट्रायंगुलर लॉ से हमारे पास, या फिर पैरेललोग्राम लॉ लगाएँ, that R is equal to M of A plus N of B. तो हमारे पास एक रिजल्टेंट वेक्टर इस तरह आएगा जिसके कंपोनेंट्स इस तरह तोड़े हुए हैं, ठीक है। अब हमारे पास है rectangular components. Rectangular components क्या होते हैं बेटा? rectangular components तब होते हैं, अभी हमने क्या किया, आर के ये दो कंपोनेंट्स ब्रेक किए, राइट। अब ये किसी भी एंगल पे हो सकते हैं, कोई एक्यूट एंगल, कोई ऑब्ट्यूज एंगल, मतलब एक्यूट का मतलब कोई 90 डिग्री से कम का एंगल, ऑब्ट्यूज का मतलब हो सकता है कोई 90 डिग्री से अबव हो बट लेस देन 190 डिग्री। लेकिन अब क्या होगा, हमें rectangular components निकालना है। दैट मीन्स ऐसे कंपोनेंट्स जो दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री पे लाई करें, और ऐसे कंपोनेंट्स ही हमारे लिए बेनिफिशियल होंगे। ये वाले कंपोनेंट्स बेनिफिशियल नहीं होते जो आर्बिट्रेरी किसी एंगल पे भी टूट जाए। एंड वन मोर थिंग, इस चीज़ को जितना इजीली समझ लोगे उतना ये बेनिफिशियल है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो मतलब हाथ जोड़ोगे अगर तुम्हें समझ नहीं आया पूरी physics में कि हमें physics नहीं आती, और अगर ये टॉपिक समझ में आ गया कि कैसे स्प्लिट होते हैं कंपोनेंट्स, तो फिर तो कोई भी न्यूमेरिकल उठा के कर सकते हो तुम लोग, कोई भी न्यूमेरिकल वेक्टर का। तो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट समझ लो, इसको लिख लो, ये तो मतलब physics का वो पार्ट है, ये आ गया तो physics आ जाएगी, वरना अपना physics में ढूंढते फिरना क्या करना है। तो rectangular components के लिए हम क्या करेंगे, हम लेंगे when a vector in a plane is splitted into two components at right angle to each other। जब भी कोई वेक्टर अपने कंपोनेंट्स में टूटता है, ऐसे दो कंपोनेंट्स जो एक दूसरे से 90 डिग्री के एंगल पे हो, उन कंपोनेंट्स को क्या बोलते हैं, rectangular components. अब हम क्या करेंगे, हम कहेंगे कि हमारा सपोज ये कोई ए वेक्टर है, वो इस तरह से प्लेन में पड़ा है, किसी भी एक्स वाई प्लेन में पड़ा है, ठीक है। अब ये अगर एक्स वाई प्लेन में पड़ा है और इसके दो कंपोनेंट्स हमें 90 डिग्री पे तोड़ने हैं, तो कि हम इसके एक्सिस के अलोंग क्यों नहीं तोड़ सकते? हम एक कंपोनेंट यहाँ पे स्प्लिट कर देंगे, उस कंपोनेंट का नाम रख देंगे ए वाई, एक कंपोनेंट यहाँ स्प्लिट कर देंगे, उसका नाम रख देंगे ए एक्स। यानी कि component of A along X direction, this is component of A along Y direction.
ठीक है, हमने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है ये सब, मतलब ये लिखने के लिए आपके मेंशन मैंने पूरा टॉपिक किया हुआ है, पर समझने का पार्ट छोटा ही होता है, ये याद रखना हमेशा। ठीक है, और जो ये वाला हमारा वेक्टर है, एक्चुअल वेक्टर जिसे हमें स्प्लिट आउट करना है, वो किसी एंगल थीटा पे लाई है ऑन एक्स एक्सिस। ओके, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर ये पूरा का पूरा पैरेललोग्राम कंप्लीट कर लिया। ये क्या बन गया हमारा पैरेललोग्राम। अब हमें पता है कि अगर हमें एक्स की डायरेक्शन देनी है तो हम क्या देते हैं, वो आई कैप से, और वाई की डायरेक्शन देनी है तो वो देते हैं जे कैप से। I cap and J cap are the unit vectors and unit vectors are those whose magnitude is 1 and whose direction is, is according to the given vector. यानी एक्स एक्सिस की डायरेक्शन को कौन रिप्रेजेंट करता है, आई कैप, जे कैप की को कौन रिप्रेजेंट करता है, सॉरी वाई डायरेक्शन को कौन रिप्रेजेंट करता है, जे कैप। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर ट्रायंगुलर लॉ लगा देंगे, यानी कि ओ आर, यहाँ पर आर मेंशन नहीं है, this is the R point, O R इस तरफ है, is equal to O P plus O R, P R. ठीक है, यानी कि जो ए वेक्टर है वो किसके अलोंग होगा, A X plus A Y के। ठीक है, अब ए एक्स और ए वाई क्या है, सपोज मैं मान लूँ कि इसकी लेंथ है ए एक्स, इसकी लेंथ है ए वाई, तो मैं कैसे लिख सकती हूँ इसको, ए एक्स आई कैप, इसको क्या लिख सकती हूँ, ए वाई जे कैप। इसको मैंने वैसे ही रिप्रेजेंट कर दिया। देखो कॉम्प्लिकेट मत करो इसे। सपोज मैं कहूँ कि इसकी डायरेक्शन है एन कैप, कोई भी वेक्टर है इसकी डायरेक्शन है एन कैप, मैंने बोला कि इसकी लेंथ है 5, तो फिर इस वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, 5 एन कैप से। ठीक है, सिमिलरली जो ये है इसकी डायरेक्शन क्या है, आई कैप, और मैंने इसकी लेंथ कितनी ले ली ओपी की, ए एक्स, तो इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, A X I cap. Similarly A X J cap, vector A को इस तरह रिप्रेजेंट कर दिया हमने। ये मैंने पहले भी बताया था कि हम किसी वेक्टर को रिप्रेजेंट कर, कैसे करते हैं इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स या फिर rectangular components में। अब हम क्या करेंगे, हमने जो ये वाला ट्रायंगल कंसीडर किया हुआ है, हम इस ट्रायंगल में लगाएंगे रेशियोज। एक बार कोस लगा दो, एक बार साइन लगा दो। कोस की रेशियो क्या होती है, O P by O R, तो यहाँ पर हमें ओ पी की यानी ए एक्स की वैल्यू मिल जाएगी ए कोस थीटा, और ए वाई की वैल्यू मिल जाएगी साइन थीटा लगा के। साइन थीटा क्या आएगा, साइन थीटा होता है perpendicular by hypotenuse, that is P R by O R. तो यहाँ पर आ जाएगी इसकी वैल्यू ए साइन थीटा। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर हमारा कोई कंपोनेंट एक्स डायरेक्शन में स्प्लिट हुआ है तो वो ए कोस थीटा में स्प्लिट होगा। अगर कोई वाई डायरेक्शन में स्प्लिट हो रहा है तो वो ए साइन थीटा की फॉर्म में स्प्लिट हो जाएगा। अगर मैं यहीं पर इस वाले में इसकी मैग्नीट्यूड निकालती तो क्या आता, A is equal to under root of A X square plus A Y square आ गया, A X square plus A Y square यहाँ पे। और इसी का अगर मैं डायरेक्शन फाइंड आउट करती तो that becomes tangent theta. Tangent theta is equal to क्या होता है टेंजेंट थीटा? मैंने पहले बताया था कि अगर हम, अ, दो पार्ट, दो पार्टिकल्स जो 90 डिग्री पे हैं, दो वेक्टर जो 90 डिग्री पे हैं, अगर उन्हें रिजॉल्व करते हैं तो उनका क्या आता है, A Y by A X, perpendicular by base. या आप डायरेक्ट भी ट्रायंगल में टेंजेंट थीटा लगाएंगे तो वहाँ से भी निकल जाएगा। देखो इसमें निकालने वाली बात सिर्फ इतनी थी, हमें ये दो चीज़ें चाहिए थी। अब इसको देखो, अ, लगाते कैसे हैं। सपोज यहाँ पर मैंने ये लिया था कि मेरा कोई वेक्टर ए है, इस डायरेक्शन में उसकी क्या आ गया, ए कोस थीटा, यहाँ पर थीटा था इसके साथ, और इस डायरेक्शन में क्या आ गया, ए साइन थीटा में स्प्लिट हो गया। यानी कि मैं बता सकती हूँ थीटा के अकॉर्डिंग कि वो कितने में स्प्लिट हो रहा है। कॉस थीटा और साइन थीटा बेसिकली रेशियोज ही हैं। मैं कॉस थीटा को अगर एम कहूँ और साइन थीटा को एन कहूँ तो बात तो सेम ही है ना, वो पिछले वाला फॉर्मूला ही बन जाएगा कि किस फॉर्म में स्प्लिट हुए हैं। एंड सपोज मेरा कोई वेक्टर ऐसे है, मुझे बोला this is vector A, sorry this is vector A और यहाँ पर हमारा थीटा है। अब ये चीज़ याद रखना, जिसके साथ थीटा होगा उस डायरेक्शन में ए कोस थीटा लिखेंगे। पिछली बार थीटा यहाँ था और यहाँ पर क्या आएगा, ए साइन थीटा। मतलब याद रखने के लिए लिख लो, जिस तरफ थीटा लोगे ना आप उस तरफ ये लोगे कोस, जिस तरफ थीटा नहीं लेते उस तरफ sine. This is always to be remembered. ये मत सोचना ये एक्स और ये वाई है तो ये ए कोस थीटा आएगा, नहीं, जिस तरफ का थीटा उठाओगे उस तरफ कोस ले जाओगे। और ये मतलब ये ट्रिक ना लाइफ टाइम याद रखना, इस ट्रिक को नहीं भूल सकते तुम।
मतलब ये ऐसी ट्रिक है जो आपको लाइफ टाइम याद रहेगी ही रहेगी। बेसिकली बेटा physics पढ़ने के दो ही तरीके होते हैं और physics आप दो ही वजह से पढ़ते हो। पहला, आपको उसको पढ़ने में मज़ा आ रहा है। सेकेंडली, आपको सिर्फ उसमें मार्क्स लेने हैं सो दैट आप फेल ना हो जाओ। तो मैं कहूँगी पहले वाले तरीके से पढ़ो, मज़ा लेके पढ़ो physics को। अगर फिर भी कोई क्वेरी है, कोई सजेशन है, कुछ भी, तो आप मुझसे पूछ लेना। Okay, and please like the video and subscribe the channel. Thank you.